मेरे प्यारे साथियों, नमस्कार। AFEIS के आज 24 अगस्त 2020 के डेली ऑडियो LECTURE में मैं डॉक्टर विजय अग्रवाल आप सभी का हार्दिक रूप से स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आज सोमवार है और सोमवार को हम लोग अक्सर दो टॉपिक लिया ही करते हैं। यदि और कोई दूसरा बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक न दिखाई दे या न आ जाए, उसमें एक होता है कि सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी करने के बारे में कुछ बातें की जाएं और दूसरा टॉपिक फिलहाल जो चल रहा है वो कोरोना को लेकर के है, कोरोना 19। तो आइए आज कोविड 19 से इसकी शुरुआत करते हैं और फिर मुख्य विषय के तहत मैं आप सबसे जो कोचिंग के बारे में आपको सोचना चाहिए, किस तरीके से निर्णय लेना चाहिए, इस पर कुछ बातें करूंगा। दोस्तों, कोविड 19 के हम लगातार एक बहुत ही सकारात्मक फेज में पहुंचते चले जा रहे हैं। सकारात्मक फेज कहने का मतलब है कि भले ही संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही संक्रमित लोगों की, लेकिन उसी के साथ ही साथ हमें सफलता भी मिलती चली जा रही है और कहीं ना कहीं कोरोना पर हमारा नियंत्रण भी बढ़ता चला जा रहा है। आप देखिए कि जो मृत्यु दर है वो गिरकर 1.86% हो गई है। तो ये मतलब जो मृत्यु दर पर आप यूं कह लीजिए कि काफ़ी अच्छा नियंत्रण हमने हासिल कर लिया है। हालांकि उद्देश्य है इसको 1% तक ले आना, लेकिन देखिए कि कब इसमें सफलता मिलती है, लेकिन हम उस दिशा में कम से कम बढ़ तो रहे हैं, तो ये बहुत ही राहत पहुंचाने वाली बात है। जो लोग संक्रमित पाए जाते हैं उनके स्वस्थ होने की दर भी काफ़ी अच्छी हो गई है, 75% हो गया है और 75% की दर भी काफ़ी अच्छी मानी जा रही है। आपको ध्यान होगा कि कुछ ही समय पहले तक हमने इसकी शुरुआत 60% से की थी और अब हम 60% से 75% पर पहुंच गए हैं। तो इसका मतलब है कि हमारी जो दिशा है वो बहुत बेहतर है। और देखिए कि जो हमारे टेस्ट हो रहे हैं, इसका एक रीज़न भी ये कहा जाता है कि चूंकि हम टेस्ट बहुत ज़्यादा कर ले रहे हैं तो इसीलिए भी नियंत्रण हमारा होता चला जा रहा है। पहले जहां हम 10 लाख पर मुश्किल से 10,000 लोगों का टेस्ट कर रहे थे, अब हमारी टेस्ट करने की जो का जो औसत है सामान्य तौर पर लगभग लगभग 25,000 के करीब पहुंच गया है, जो काफ़ी बेहतर है। और ये माना जा रहा है कि जितने ज़्यादा हमारी टेस्टिंग बढ़ती चली जाएगी उतना ही कोरोना पर हमारा नियंत्रण बेहतर होता चला जाएगा। एक और भी अच्छी बात जो आज के अखबारों में आपको पढ़ने को मिलेगी, हालांकि ये बात न्यूज़ में नहीं थी, वो ये है कि अब जो टेस्टिंग हो रही है उस टेस्टिंग में जो सक्रिय मरीज मिल रहे हैं, जो पेशेंट मिल रहे हैं आप कह लीजिए, वो लगभग लगभग 5% के आसपास हो गए हैं। 5%। जुलाई में यह दर 12% की थी। जुलाई लास्ट तक यह दर 12% थी।
अब देखिए कि अगर 12 प्रतिशत से गिरकर अब ये 7 परसेंट पर आ गई है तो ये काफी अच्छी बात है। भले ही टोटल नंबर ऑफ पेशेंट दिखाई दे रहे हैं ज्यादा, लेकिन प्रतिशत कम हो गया, तो सेवन परसेंट पर आ गया है। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का ये मानना है कि अगर हम फाइव परसेंट की दर पर पहुँच जाते हैं, दुनिया का कोई भी देश फाइव परसेंट तक पहुँच जाता है, तो इसका मतलब है कि ये जो महामारी है ये नियंत्रण में है। और देखिए, अगर कोई महामारी नियंत्रण में आ जाती तो फिर डरने की बात नहीं होती। इसका मतलब है कि हम ऐसी स्थिति में आ गए हैं कि पेशेंट आते रहेंगे, हम उनका इलाज कर सकेंगे, हमारे पास बिस्तर है, हमारे पास डॉक्टर्स की सुविधाएँ हैं, तो वो हमारे नियंत्रण में है। तो देखिए, हम सेवन परसेंट पर आ गए हैं, हो सकता है कि फाइव परसेंट पर भी पहुँच जाएँ। अभी हम एक प्रकार से अगस्त के ढलान पर हैं। मुझे ऐसा लगता है कि सितंबर मिड तक आते आते शायद हम फाइव परसेंट के टारगेट को अचीव कर लेंगे। आपने हमारे एक स्वास्थ्य मंत्री का एक स्टेटमेंट भी सुना होगा न्यूज़ में कि किस तरीके से जो तीन वैक्सीन है वो बिल्कुल लास्ट स्टेज पर पहुँच गए हैं और उन्होंने उम्मीद जताई है कि इस साल के आखिरी तक शायद हम वैक्सीन भी बना लेंगे, और अगर ऐसा हो गया तो यूँ समझिए कि एक प्रकार से इससे मुक्ति मिल ही जाएगी। इसके साथ ही आपने न्यूज़ में और अखबारों में और भी कुछ पॉजिटिव बातें सुनी होंगी। जैसे अब ये सोचा जा रहा है कि शायद केंद्र सरकार अब इस तरह की घोषणा करेगी कि समारोह भी किए जा सकेंगे, लेकिन समारोह के लिए वो कुछ गाइडलाइंस जारी करेगी। वो ये है कि जैसे मान लीजिए कि एक हॉल है जिसमें समारोह होना है और उसमें 200 लोगों की कैपेसिटी है, तो उसमें आप 100 लोगों को बुला सकते हैं। तो अगर समारोह शुरू हो गए, इस तरह की चीज़ें होने लगी, तो डेफिनेटली इससे बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। और सबसे बड़ी बात तो डायरेक्शन की है कि इसे समझ में आ रही है अब चीज़ें कि चीज़ जो कोरोना है वो धीरे-धीरे हमारे नियंत्रण में आता चला जा रहा है। तो बहुत जल्दी हो सकता है कि सिनेमा हॉल खुल जाएँ और कार्यक्रम शुरू होने लगे। लेकिन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के बारे में अभी तक सरकार ने कोई स्टेटमेंट नहीं दिया है, क्योंकि वो बच्चों से जुड़ा हुआ है, पेरेंट्स भी उसमें शामिल हैं। पेरेंट्स की जैसी डिमांड होगी, सिचुएशन जैसी होगी, उसके आधार पर उसके बारे में निर्णय लिया जाएगा। और एजुकेशनल इंस्टीट्यूट की बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये सीधे-सीधे आपके सिविल सर्विस एग्जामिनेशन से भी जुड़ा हुआ है, जो अभी चार अक्टूबर को होने वाला है। तो दोस्तों, कुल मिलाकर के यह कि आपको धीरे-धीरे जो कोरोना के दबाव को महसूस आप कर रहे हैं उससे उबरते चले जाना चाहिए, और आपने उबरना शुरू भी कर दिया होगा। जहाँ तक कोरोना और सिविल सर्विस PRE एग्जामिनेशन का सवाल है मित्रों, इसके बारे में अभी कुछ भी कहना कठिन है। या इस बीच में एक दो दिन पहले एक लेटर काफ़ी कुछ न्यूज़ में आ रहा है कि एक एडवोकेट हैं, उन्होंने यूपीएससी के चेयरमैन को पत्र लिख करके और ये मांग की है कि चार अक्टूबर को जो एग्ज़ाम होने वाले हैं उन्हें स्थगित कर दिया जाए।
हो सकता है कि और लोगों ने भी इस तरह के पत्र लिखे हों, लेकिन जब तक आप स्वयं प्रेस के पास नहीं जाते तो प्रेस को पता नहीं चलता है, तो प्रेस उसे टेकअप नहीं करता है, लेकिन इस पत्र को टेकअप किया गया है। यहाँ मैं आप लोगों को एक थोड़ी सी अपनी ओर से सलाह देना चाहूँगा कि ये जो पत्र लिखा गया है इसको आप इस तरह से लेकर के न चलें कि यूपीएससी इसको मानने के लिए बाध्य ही है, क्योंकि देखिए अभी मैंने जो एक स्थितियां बताई है कोरोना की, वो धीरे-धीरे नियंत्रण में आती चली जा रही है। जैसे सरकार ने अगर ये डिक्लेयर कर दिया, केंद्र सरकार ने, कि जो भी समारोह स्थल हैं उसकी जो कैपेसिटी है उस, उसके आधे के तहत समारोह आयोजित किए जा सकते हैं। ठीक, सिनेमा हॉल में अगर 500 की कैपेसिटी है तो आप 250 दर टिकट बेच सकते हैं, है ना। होटल की कैपे, होटल का एक हॉल है जिसमें 1000 लोग आते हैं तो ठीक उसमें 500 लोगों को आप रख सकते हैं। मान लीजिए कि ये जारी कर दिया और अगर इसको यूपीएससी ने टेकअप कर लिया और सरकार से परमिशन मिल गई या जो भी उनका अपना सिस्टम हो, उसके बारे में मुझे बहुत ज़्यादा मालूम नहीं है, तो हो सकता है कि यूपीएससी भी ऐसा सोचे, क्योंकि आप देखिए कि ट्रांसपोर्ट तो धीरे-धीरे खुलते चले जा रहे हैं, है ना, अंतरराज्यीय बस सेवाएं शुरू हो रही हैं, ट्रेन भी धीरे-धीरे मुझे लगता है कि काफ़ी कुछ शुरू हो जाएंगी, फ्लाइट की भी स्थितियां बेहतर हो सकती हैं, क्योंकि जो एग्जामिनेशन के दिन हैं, जो आपके PRE एग्जामिनेशन के, उसमें अभी कितने दिन बाकी हैं, एक महीने 10 दिन तो बाकी हैं, तो एक महीने 10 दिन में जिस तरह से चीज़ें बेहतर होती चली जा रही हैं तो कुछ भी हो सकता है। तो मेरी सिंसियर एडवाइस फिलहाल यही है कि आप अपनी तैयारी को धीमा न पड़ने दें, क्योंकि अगर मान लीजिए कि एग्जामिनेशन पोस्टपोन नहीं होते हैं तो आप क्या करेंगे, आपके हाथ से तो मौका चला गया। तो इसीलिए मित्रों थोड़ा सा और धैर्य रखिए और अपनी चुस्ती को पहले की तरह ही बनाए रखिए, ये मेरी सिंसियर एडवाइस है। आ, दोस्तों अब मैं आता हूं आज के मुख्य विषय पर, और मुख्य विषय के तहत मैं थोड़ा सा कोचिंग के बारे में आपको क्या निर्णय लेना चाहिए इस पर बात करूंगा, यदि आप महसूस करते हैं तो। देखिए अब स्थितियां काफ़ी कुछ क्लियर हो गई हैं। बाकायदे यूपीएससी ने PRE एग्जामिनेशन 2021 की डेट घोषित कर दी है, वो जून में होने वाली है, मिड जून में, और अभी हम अगस्त ख़त्म होने पर बात कर रहे हैं, तो आपके पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है। और जो स्थितियां दिखाई दे रही हैं, अगर आप इंस्टीट्यूशनल कोचिंग के बारे में सोच रहे हैं तो मुझे लगता है कि उसमें अभी थोड़ा सा वक्त लग सकता है। और जब आप इंस्टीट्यूशन में जाकर के कोचिंग लेने की स्थिति में आएंगे तब तक आपके एग्जामिनेशन की डेट काफ़ी नज़दीक आ चुकी होगी। तो अभी जो विकल्प मुझे जो दिखाई दे रहा है वो डेफिनेटली ऑनलाइन कोचिंग का एक विकल्प है। और आप एक ऐसे ऐसे दौर में रह रहे हैं, इसे आप एक अच्छा दौर कह सकते हैं कि ऑनलाइन कोचिंग अवेलेबल है। एक दो संस्थाओं के द्वारा नहीं, बहुत सारी संस्थाओं ने अब ऑनलाइन कोचिंग देनी शुरू कर दी है, जिसमें वे संस्थाएं भी शामिल हैं जहां आप इंस्टीट्यूशनल कोचिंग लेने के बारे में सोच रहे होंगे कि मैं वहां जाऊंगा और एडमिशन लेकर के पढ़ाई करूंगा, उनके भी ऑनलाइन कोचिंग शुरू हो गई है।
और मुझे लगता है कि अगर आपके दिमाग में ये बात है कि हमें कोचिंग लेनी चाहिए तो फिर ऑनलाइन के बारे में आपको सोचना चाहिए। लेकिन इसके ऊपर पूरी गंभीरता से आप निर्णय लें। गंभीरता से निर्णय कहने का सवाल है कि ऑनलाइन कोचिंग की एक बहुत अच्छी बात है कि सभी कोचिंग इंस्टीट्यूट ने, जहाँ तक मैं समझता हूँ, अपने अपने डेमो लेक्चर्स डाले हुए हैं कि देखिए हमारे LECTURE का ये स्तर है, हम इस तरीके से पढ़ा रहे हैं, इस तरीके से बता रहे हैं। एक बहुत अच्छी बात है क्योंकि आप इंस्टीट्यूशनल कोचिंग में जाते हैं तो आपको क्लास में बैठने की परमिशन नहीं देते कि आप दो तीन दिन क्लास में बैठ करके देख लीजिए कि हम किस तरह के लेक्चर्स दे रहे हैं और इसके बाद फिर आप निर्णय लीजिए कि आपको एडमिशन लेना है या नहीं लेना है। यहाँ तो आप कर सकते हैं ऐसा। तो आपको इत्मीनान से बाकायदे जिन कोचिंग्स को भी आप ठीक समझते हैं उनके डेमो लेक्चर्स देखें, कंपैरेटिवली उन पर अच्छे से विचार करें। ज़्यादा अच्छा होगा कि अगर आपके कुछ फ्रेंड्स भी हैं तो आप सब मिलकर के उन लेक्चर्स को सुने, सुनने के बाद अच्छे तरीके से आपस में विचार विमर्श करें कि वो लेक्चर्स आपको समझ में आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, वो आप, आपके अंदर कैपेसिटी पैदा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, आपको वो रोचक लग रहे हैं या नहीं लग रहे हैं, आपके लिए वो फ़ायदेमंद होंगे या नहीं होंगे। तो इस तरह से तुलनात्मक अध्ययन करने के बाद आप निर्णय लें। दोस्तों, निर्देशन सही हो ये बहुत जरूरी है। केवल निर्देशन ही जरूरी नहीं है, निर्देशन का सही और सटीक होना भी उतना ही जरूरी है। तो इसके लिए आप थोड़ा वक्त लगाएं, आपको एक सप्ताह लग जाए, दस दिन लग जाए, पंद्रह दिन लग जाए, ज़्यादा नहीं है। क्योंकि अगर हम गलत रास्ता पकड़ लेते हैं तो गलत रास्ता कभी भी सही मंजिल तक हमें नहीं पहुंचा सकेगा। सीधी सी बात है कि आप थोड़ी सी यात्रा करने के बाद जब आपको एहसास होगा कि रास्ता गलत है या वो रास्ता ज़्यादा बेहतर था, तो फिर पता लगा कि आप अपना ट्रैक बदल रहे हैं, आप अपना रास्ता बदल रहे हैं, तो वो समय तो आपका खराब हो गया। इसलिए बेहतर है कि आप हड़बड़ी न दिखाएँ, धैर्य रखें, पूरे इत्मीनान के साथ कोचिंग के बारे में निर्णय लें। तो फ्रेंड्स, आज के मुख्य विषय के बारे में बस इतना ही। न्यूज़पेपर्स की क्लिपिंग्स मैं आप सबको प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप सब देख लेंगे। ईमेल लिखने वाले सभी मित्रों को धन्यवाद देता हूँ और इन्हीं में से कुछ दोस्तों के नाम हैं। विश्वनाथ प्रताप सिंह आगरा से। विश्वनाथ जी, आपका बहुत ही भाव भरा पत्र मुझे मिला। तो सबसे पहली बात तो यह कि मैं आपकी माता जी को आपके माध्यम से अपना प्रणाम पहुंचाना चाहूँगा। आप मेरी ओर से उन्हें प्रणाम कहें। उन्होंने मेरे लिए जिन शब्दों का उपयोग किया है उसे मैं आशीर्वाद स्वरूप लेता हूँ। उनके प्रति मेरा आभार व्यक्त करें और साथ ही मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि वो जल्दी से जल्दी पूरी तरह स्वस्थ हो जाएँ। अन्य मित्रों के नाम हैं आशीष कुमार मिश्र, जैनू न्यू दिल्ली से, मोहित डागर, लोकेश, महेंद्र चावड़ा जोधपुर राजस्थान से, शशांक पांडे और प्रियंका दुबे। आप सबका बहुत बहुत आभार। और दोस्तों, इसी के साथ ही आज के इस डेली ऑडियो LECTURE को अब यहीं समाप्त करता हूं। नमस्कार।